नमस्कार, आप देख रहे हैं SILK TV और मैं हूं आपके साथ निशा। आइए करते हैं खबरों की शुरुआत। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। भागलपुर पुलिस ने छापेमारी कर जिस्म फरोशी और नशे के धंधेबाज को किया गिरफ्तार, ब्राउन शुगर हुआ बरामद। नवगछिया में मॉर्निंग वॉक के दौरान युवक की सड़क हादसे में मौत, परिजनों में मचा कोहराम। मद्य निषेध कानून के तहत पकड़े गए वाहनों की हुई नीलामी, बयालीस गाड़ियों से बाईस लाख का राजस्व हुआ प्राप्त। I D A की ओर से एनुअल साइंटिफिक सेशन का हुआ शुभारंभ, कैंसर से बचाव और उपचार की दी गई जानकारी। और कॉस्मेटिक दुकान में लगी भीषण आग, लाखों का सामान जलकर हुआ राख। अब खबरें विस्तार से। भागलपुर बरारी पुलिस ने दो अलग अलग ठिकानों पर छापेमारी कर जिस्म फरोशी के धंधे का खुलासा किया है। पुलिस ने एक ठिकानों पर जिस्म फरोशी का धंधा करवाने वाले गिरोह के दो सदस्य को भी मौके से गिरफ्तार किया है, जिसमें से एक व्यक्ति नशे का भी कारोबार करता है। इसको लेकर बताया जा रहा है कि पुलिस ने गिरफ्तार युवक के पास से उनतीस ग्राम ब्राउन शुगर एवं एक लाख इकसठ हजार कैश भी बरामद किया है। पुलिस का कहना है कि गिरफ्तार युवकों के पास से वेट मशीन, मोबाइल समेत नशे से जुड़े कई सामान मिले हैं, जबकि गिरफ्तार आरोपी का आपराधिक इतिहास भी रहा है। पुलिस ने बताया कि नशे के कारोबार करने के मामले में युवक के खिलाफ मधुसूदनपुर थाने में मामला दर्ज है और इसी के आरोप में नीलेश कुमार एवं अमन कुमार को गिरफ्तार किया गया है। वहीं इसको लेकर सिटी एस पी शुभम आर्य ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बताया कि गिरफ्तार आरोपियों से पूछताछ की जा रही है और इन लोगों के नेटवर्क को खंगाला जा रहा है, जिससे इस तरह के धंधे में संलिप्त लोगों पर भी शिकंजा कसा जा सके। छापेमारी के दौरान बरारी पुलिस के अलावा सी आई ए टी के जवान शामिल थे।
कि शाम लगभग साढ़े छः बजे गुप्त तरीके से हम लोगों को सूचना आई कि आदर्श कॉलोनी सुर्खीकल बरारी में ब्राउन शुगर में इस अपराध के में सम्मिलित दो लोग जो ब्राउन शुगर बिक्री का काम करते हैं वो वहाँ पे मौजूद है। इसके बाद छापामारी टीम का गठन किया गया, जिसमें सी I T की टीम और एस एच ओ बरारी की, टी, की टीम भी शामिल थी। इसमें हम लोग जब छापामारी किया तो उसमें दो अभियुक्त हम लोगों ने गिरफ्तार किए हैं, जिनके पास से उनतीस ग्राम ब्राउन शुगर बरामद किया गया है। अपराध में इससे उन्होंने जो पैसा एकत्रित किया है लगभग एक लाख इकसठ हज़ार तीन सौ रुपये भी बरामद किया गया है। उसके अलावा लाल रंग का एक लाइटर, चाकू कटर, सिल्वर फॉइल जिसे पुड़िया बना के बेचते हैं और दो मोबाइल सेट बरामद किए गए। जो दो आदमी गिरफ्तार हुए हैं उसमें एक का नाम है नीलेश कुमार, जो पहले भी ब्राउन शुगर के केस में बरारी थाना से जेल जा चुके हैं। उसके अलावा जो दूसरे अपराधी हैं वो हैं अमन कुमार, जो कि दो केस में जेल में इनका गिरफ्तारी लंबित थी, जो एक है बरारी थाना का और एक है मधुसूदनपुर थाना का।
पुलिस जिला नवगछिया के पकड़ा गांव में रविवार की अहले सुबह चौदह नंबर रोड पर गोसाई गांव निवासी हीरो ठाकुर के पचास वर्षीय पुत्र नरेश ठाकुर की मौत हो गई। बताया जा रहा है कि नरेश ठाकुर बॉर्डर रोड संगठन के कर्मचारी थे और इस घटना की जानकारी मिलते ही उनके परिजन घटनास्थल पर पहुंचे। परिजनों का कहना है कि प्रत्येक दिन की तरह रविवार की अहले सुबह नरेश ठाकुर गोसाई गांव से टहलने के लिए घर से निकले थे, लेकिन बाद में उनकी मौत की खबर मिली। वहीं इस घटना से मृतक की पत्नी मीरा देवी समेत परिवार वालों का रो रो कर बुरा हाल है, जबकि इसकी सूचना मिलते ही घटनास्थल पर पहुंची पुलिस ने शव को अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। bhagalpur मद्य निषेध विभाग कार्यालय की ओर से मद्य निषेध कानून के अंतर्गत पकड़े गए वाहनों की रविवार को नीलामी की गई। इस दौरान जिले के विभिन्न थानों और मद्य निषेध विभाग के द्वारा पकड़ी गई बयालीस गाड़ियों की नीलामी की गई, जिसमें मोटरसाइकिल, कार सहित कई गाड़ी शामिल थे। जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन के निर्देश पर की गई नीलामी प्रक्रिया के तहत कुल बयालीस गाड़ियों से बाईस लाख पैंतीस हजार छह सौ चालीस रुपए की राशि प्राप्त हुई, जबकि नीलामी के दौरान उत्पाद इंस्पेक्टर चंदन कुमार, ब्रह्मदेव केवट, निरंजन कुमार सहित उत्पाद विभाग एवं पुलिस विभाग के पदाधिकारी मौजूद थे। इंडियन डेंटल एसोसिएशन अंग प्रदेश bhagalpur की ओर से रविवार को जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज सभागार में एक दिवसीय वार्षिक साइंटिफिक सेशन का आयोजन किया गया। कार्यक्रम का उद्घाटन प्रमंडलीय आयुक्त Dayanidhan Pandey, civil surgeon doctor Umesh Sharma, medical college के प्राचार्य डॉक्टर उमाशंकर सिंह और जे एल एन एम सी एच के अधीक्षक डॉक्टर शिव कुमार दास समेत डेंटल एसोसिएशन के कई चिकित्सकों ने संयुक्त रूप से किया। इस दौरान I D A अंग प्रदेश के पूर्व अध्यक्ष डॉक्टर विनोद कुमार ने आयुक्त से दो प्रमुख मांगों को रखा, जिसमें बायोमेडिकल वेस्ट के चार्ज को डेंटल हॉस्पिटल के लिए कम करने और I D A को अलग से भवन उपलब्ध कराने की बात कही गई। वहीं इस पर आयुक्त दयानिधान पांडे ने सहमति जताते हुए लिखित आवेदन देने की बात करते हुए इस दिशा में जल्द ही पहल करने का आश्वासन I D A अंग प्रदेश को दिया। वहीं कार्यक्रम में civil surgeon doctor Umesh Sharma, doctor U S Singh और डॉक्टर सीम कुमार दास ने भी एसोसिएशन के प्रयासों की सराहना करते हुए कहा कि दंत चिकित्सक भी अपने कार्यों और जिम्मेदारी के प्रति सजग है, जो अच्छी बात है। इधर साइंटिफिक सेशन में कोलकाता के मेडिकल सुपर हॉस्पिटल के चिकित्सक डॉक्टर हर्षधर, डॉक्टर सैदुल इस्लाम और डॉक्टर अरुण चौधरी समेत कई विशेषज्ञ चिकित्सकों ने ओरल कैंसर समेत कई विषयों पर विस्तार पूर्वक चर्चा की, जिसमें कैंसर की पहचान, जांच और उपचार से संबंधित जानकारी साझा की गई। साथ ही डेंटल सर्जरी समेत डेंटल को बिना निकाले इलाज की जानकारी भी दी गई। इसके अलावा प्रोस्थोडेंटिस्ट डॉक्टर अमृता प्रीतम ने ओपचुरा पर अपनी बात रखते हुए इलाज से संबंधित कई अहम बातों की जानकारी दी। धन्यवाद ज्ञापन I D A bhagalpur के सचिव डॉक्टर जौहर साजिद ने किया। वहीं कार्यक्रम के दौरान डॉक्टर विनोद कुमार को I D A अंग प्रदेश की ओर से लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया, जबकि आगामी सत्र के लिए डॉक्टर ए वली को अध्यक्ष चुना गया। मौके पर doctor Saket Bihari Sharan, doctor Shubhankar Kumar Singh, doctor Sanatan Kumar, doctor Naveen Kumar Singh, doctor Gitanjali समेत काफी संख्या में दंत चिकित्सक मौजूद रहे।
आज इंडियन डेंटल एसोसिएशन अंग प्रदेश का वार्षिक सम्मेलन था और इसमें मेडिका सुपर स्पेशलिटी कलकत्ता से दो स्पीकर आए हुए थे, जिन्होंने कैंसर के सर्जरी के बारे में बखूबी से बताया हमें। और और बाकी जो दो स्पीकर हैं वो प्रोस्थोडोंटिस्ट हैं, एक डॉक्टर अरुण चौधरी हैं जो दुर्गापुर से आए हुए हैं। बेसिकली ये bhagalpur से ही थे लेकिन अभी दुर्गापुर में सेटल्ड हैं। इन्होंने दांत के को बचाने के लिए नई नई तकनीक की जानकारी दी। और जो चौथे स्पीकर हैं वो डॉक्टर अमृता प्रीतम हैं, जो ये बता रही हैं कि प्रोस्थोडोंटिक्स में जो है ऑब्चुरेटर, जैसे मान लिया जाए किसी का तालू कट, कटा हुआ है या किसी कोई सर्जरी हुई है और वहाँ से जो है उसका टिश्यू मतलब निकाल दिया गया है, तो उसको कैसे इंटीग्रिटी मेंटेन किया जाए ताकि बोलने में सहूलियत हो, खाना खाने में सहूलियत हो, यानी फंक्शनल रिस्टोरेशन हो सके।
bhagalpur में कॉस्मेटिक दुकानदार के किराए के मकान में अचानक भीषण आग लग जाने से लाखों का नुकसान हो गया। वहीं आग लगने की जानकारी मिलते ही मौके पर पहुंची अग्निशमन की टीम ने काफी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। इसको लेकर बताया जा रहा है कि गोलाघाट निवासी रंजन रुंगटा के मकान में मनीष तुलसियान किराए पर रहता था और सुबह के समय घर में अचानक आग लग गई, जिसकी तेज लपटें कॉस्मेटिक सामान के गोदाम तक पहुंच गई, जिसके कारण आग ने भयावह रूप ले लिया। वहीं कॉस्मेटिक दुकानदार का कहना है कि इस आगजनी में करीब बीस लाख का सामान जलकर राख हो गया। अब वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का, फौरन लौटेंगे, देखते रहिए SILK TV.
ब्रेक के बाद फिर से एक बार आपका स्वागत है। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। भागलपुर जमालपुर रेलखंड के धोबिया काली स्थान के समीप रेलवे ट्रैक पर मालगाड़ी की चपेट में आ जाने से एक अधेड़ व्यक्ति गंभीर रूप से घायल हो गया। घटना को लेकर बताया जा रहा है कि ट्रेन की चपेट में आने से अधेड़ का एक पैर पूरी तरह से कटकर काफी दूर जा गिरा। इधर ट्रेन गुजर जाने के बाद जब स्थानीय लोगों की नजर उस पर पड़ी तो वह दर्द से करहा रहा था, जिसके बाद घटना की जानकारी हाबीपुर थाने को दी गई। वहीं इसके बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने घायल को इलाज के लिए मायागंज अस्पताल में भर्ती कराया, जहां उसका इलाज जारी है। इधर घायल की पहचान शाहजंगी पंचायत के बदरे आलमपुर गांव निवासी मोहम्मद अब्बास के अस्सी वर्षीय पुत्र मोहम्मद मुस्लिम के रूप में हुई है। बताया जा रहा है कि घायल मोहम्मद मुस्लिम केला बेचकर अपने परिवार का भरण पोषण किया करता था। भागलपुर सुल्तानगंज के अजगैबीनाथ गंगा घाट पर नमामि गंगे योजना के तहत चल रहे घाट निर्माण कार्य को लेकर जिला प्रशासन काफी सक्रिय नजर आ रहा है। इसको लेकर अंचलाधिकारी शंभू शरण राय एवं थानाध्यक्ष प्रिय रंजन के द्वारा अजगैबीनाथ गंगा घाट के आसपास की जगह को अतिक्रमण मुक्त कराया गया। इस दौरान दलबल के साथ वज्र टीम के कप्तान सूरज कुमार एवं अंचल के आर ओ राजेश कुमार के द्वारा बुलडोजर से गंगा घाट किनारे लगी अवैध दुकानों को तोड़कर हटाया गया। वहीं इसको लेकर आर ओ राजेश कुमार ने बताया कि जिला पदाधिकारी के निर्देश पर नमामि गंगे घाट बनाने का कार्य चल रहा है और इसके लिए पूरे इलाके को अतिक्रमण मुक्त किया जा रहा है।
देखिए, अब तो मान लेते हैं कि कोई सरकारी काम है तो सरकारी काम को तो रोका नहीं जा सकता और विकास का काम है तो रोका भी नहीं जा सकता, लेकिन जो उत्तरवाहिनी गंगा की धारा को बाधित करके, जिस उत्तरवाहिनी गंगा के कारण सुल्तानगंज का नाम है, उस उत्तरवाहिनी गंगा की धारा को बाधित करके वहाँ पर घाट बनाना ये बिल्कुल अव्यवहारिक फैसला है। जिन्होंने भी इस फैसले को या इस नीति को सरंजाम दिया है, हम लोग उनसे सहमत नहीं हैं। और अभी भी हम कहते हैं कि सरकार जो है इस जो फंड है उसका उपयोग जो है या तो किनारे को विकसित करने में करे या फिर मंदिर के चारों तरफ जो है सीढ़ी बनाने में भी।
भागलपुर में सोलंकी डिफेंस एकेडमी के द्वारा बी एस एफ आर्मी दरोगा और फायरमैन की सर्विस की तैयारी कराई जाती है, जिसके कारण लगातार बिहार पुलिस में बच्चों को अच्छा रिजल्ट भी देखने को मिल रहा है। वहीं एक बार फिर से फायरमैन का रिजल्ट आते ही भागलपुर के सोलंकी डिफेंस एकेडमी में खुशी की लहर देखी गई, जिसमें पैंतालीस बच्चों में से पैंतीस अभ्यर्थियों का चयन हुआ है। इसको लेकर सोलंकी डिफेंस एकेडमी के निदेशक रंजीत कुमार सिंह सोलंकी ने सफल हुए सभी बच्चों को मिठाई खिलाकर शुभकामनाएं दी और अकादमी से जुड़े अन्य अभ्यर्थियों को इससे सीख लेकर आगे बढ़ने की बात कही।
सबसे पहले यहाँ जो आम जनता है इनका कहना है कि सोलंकी डिफेंस एकेडमी एक संस्था है, लेकिन अगर आप मेरा मानते हैं तो सोलंकी डिफेंस एकेडमी एक आग की भट्टी है। आपने कभी देखा होगा कि बड़े बड़े फैक्ट्री में जो आग की भट्टी होती है, सड़े हुए लोहे को गलाकर वहाँ पे उनका आकार बदलकर उनको मजबूत लोहा बनाया जाता है। जस्ट उसी तरह यहाँ मार कोरा कोरा से बन मारते मारते बच्चे को एक मजबूत बच्चे की तरह बनाया जाता है और यहाँ बहुत अच्छी तरह तैयारी होती है। और मैं मैं पहले भी था, अपना गांव के एकेडमी में था, वहाँ मेरा रिजल्ट नहीं बन पाया और मैंने यहाँ छः महीना लमसम तैयारी किया। अगले बार मेरा बिहार पुलिस में रिजल्ट नहीं हुआ था, लेकिन इस बार फायरमैन मेरा रिजल्ट हुआ। मैंने सोलह सौ मीटर चार अड़तीस में दौड़ तय की और सौ में सौ नंबर इस बार उठाया है।
भागलपुर के अकबरनगर थाना क्षेत्र अंतर्गत स्वर्णकार टोला में जमीन विवाद को लेकर चचेरा भाई एवं चचेरा भतीजा ने युवती के घर में घुसकर बेरहमी से लाठी डंडों से जमकर पिटाई कर दी। वहीं इसकी सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची अकबरनगर थाना की पुलिस ने पीड़िता से पूछताछ की और छानबीन में जुट गई। इसको लेकर पीड़िता अंजू देवी के बहनोई कुलदीप पोदार ने बताया कि उसके ससुर स्वर्गीय रामनारायण पोदार के नाम से उनहत्तर डिसमिल जमीन है, जिसका रसीद भी अंचल द्वारा दो हज़ार चार तक कटा हुआ है और हाईकोर्ट में जमीन विवाद को लेकर अपील होने के बावजूद उसकी साली अंजू देवी घर में अकेली रहती थी। कुलदीप पोद्दार ने कहा कि इसी का फायदा उठाकर उसके चचेरे भाई राम किशोर पोद्दार एवं चचेरा भतीजा उमेश पोद्दार, नीरज पोद्दार, राजू पोद्दार, मिथुन पोद्दार और रोशन पोद्दार ने घर में घुसकर दरवाजा तोड़ दिया और लाठी डंडों से पिटाई कर घायल कर दिया। साथ ही कहा कि इस मामले की शिकायत अकबरनगर थाने में दर्ज करा दी गई है, जबकि घायल अंजू देवी को इलाज के लिए रेफरल अस्पताल में भर्ती कराया गया। फिलहाल पुलिस पूरे मामले की छानबीन में जुट गई है।
ये जमीनी विवाद चल रहा है।
हम्म हम्म
जमीनी विवाद से लेकर के ये अकेले रहती है और लोग पांचों बापू छो छो बापू जो है घुस करके घर में घुस करके मारा है।
हम्म हम्म। कौन मारा है?
ये किशोर पोदार, उमेश पोदार, कालीचरण पोदार, राजू पोदार, मिथुन पोदार, रोशन पोदार, ये सब मिल करके मारा है।
हम्म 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 हम्म। क्यों मारा है?
वो जमीनी विवाद लेकर के आज वो सी ओ साहब का जो है बैठक था थाना में, उसी लेकर के जो है बार बार जो है ये नोटिस भेज रहा है उसी जमीन के लिए और उसी जमीन का झगड़ा के संबंध में इसको मारा है।
हम्म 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 हम्म। पूरा मारा है।
हाँ,
क्या चीज़ से मारा है?
कुदाल का बेट लेकर के मारा है।
और अंत में चलते चलते फिर से एक नजर आज की हेडलाइंस पर। भागलपुर पुलिस ने छापेमारी कर जिस्म फरोशी और नशे के धंधेबाज को किया गिरफ्तार, ब्राउन शुगर हुआ बरामद। नवगछिया में मॉर्निंग वॉक के दौरान युवक की सड़क हादसे में मौत, परिजनों में मचा कोहराम। मद्य निषेध कानून के तहत पकड़े गए वाहनों की हुई नीलामी, बयालीस गाड़ियों से बाईस लाख का राजस्व हुआ प्राप्त। I D A की ओर से एनुअल साइंटिफिक सेशन का हुआ शुभारंभ, कैंसर से बचाव और उपचार की दी गई जानकारी।
और कॉस्मेटिक दुकान में लगी भीषण आग, लाखों का सामान जलकर हुआ राख। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार।